नमस्कार, मैं हूं Amit Karn और आप सब देखना शुरू कर चुके हैं दैनिक भास्कर। हमारे साथ जो आज मौजूद हैं वो हैं टैलेंट की खान SARA ALI KHAN। आपको बहुत बहुत मुबारक है ऐ वतन मेरे वतन के लिए और अगले हफ्ते मर्डर मुबारक के लिए भी।
थैंक यू. Thank you.
ये फिल्म कितनी एडिशनल जिम्मेदारी आपको लग रही थी?
देखिए सर, एक्टर बतौर मैं पूरी शिद्दत और ईमानदारी से तो सारी ही फिल्में करती हूँ, लेकिन मैं इस बात से बहुत वाकिफ़ हूँ कि ऐसी फिल्म मैंने पहले की नहीं है। तो इस फिल्म में आपको मेरा ऐसा रूप देखने को मिलेगा जो मुझे खुद पता भी नहीं था कि है या नहीं मुझमें। ये जो ठहराव है, स्थिरता है, गंभीरता है इस किरदार की, उसके साथ-साथ मुझे पता चलने लगा कि शायद वो गुण सारा में भी हैं, शायद मुझमें भी काबिलियत है गंभीरता की।
वाह,
मुझे पता था कि काम को लेकर हमेशा मैं सीरियस तो रहती ही हूँ, लेकिन वो जो एक अंदर एक ग्रेविटास होता है, मुझे पता नहीं था है या नहीं, तो ये निभाते निभाते समझ आ गया कि है।
बिल्कुल, डेफिनेटली डेफिनेटली। और इस तरह की और भी जो फिल्में आती हैं, जैसे रंग दे बसंती आई थी, ठीक है, तो उसमें भी एक कनेक्ट करने की कोशिश की गई थी कि आज की जो मतलब जनरेशन है वो भले थोड़ी, अ, मतलब केयर फ्री लगती है, लेकिन वो भी उतने ही पैट्रियोटिक हैं। तो मतलब जब आपने उषा मेहता को प्ले किया तो क्या महसूस आपने किया आज की जनरेशन जो यंग है, और उषा भी शायद मेरे ख्याल से 22-23 की थी उस वक्त, तो मतलब देश को लेके जो मतलब जज्बा है आज की जनरेशन में कितना आपने महसूस किया?
जी, बहुत ज़रूरी है सर, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि माहौल चाहे बदल गया हो, अभी हम अंग्रेज़ों के राज में नहीं हैं, आज़ाद देश हैं हम लोग, जिसके लिए शुक्रगुजार होना चाहिए। लेकिन उसके बावजूद भी जब आपको अंदर से लगता है कि कोई अन्याय हो रहा है या कुछ बुरी चीज़ हो रही है, चाहे वो राजनीतिक तौर पे हो या निजी ज़िंदगी में हो, काम के क्षेत्र में हो, पर्यावरण को लेकर हो, तो अपनी आवाज़ उठाना ज़रूरी बात होती है। और मुझे लगता है इस फिल्म के माध्यम से शायद लोगों को प्रेरणा मिलेगी कि वो जाकर ये कर पाए, और यही उम्मीद रहेगी, क्योंकि क्या है, youth is the power of the nation, youth is the voice of the nation. तो अगर हम नौजवानों की आवाज़ हम खुद ही शांत कर देंगे तो फ़ायदा क्या हुआ?
वाह, क्या बात है। एडिशनल तैयारियां क्या रही इसको लेकर के, मतलब कैसे और कैरेक्टर की स्किन में गई, और मतलब साथ-साथ कोई और भी फिल्म आप मतलब शूट कर रही थी, तो स्विच ऑन स्विच ऑफ करना आसान था?
जी। जी, वो तो काम है, हर सेट पर जाके आपको बस ये ज़रूरी होता है कि जो जो आप लेकर आए हो उसे भूल जाओ और सेट पर एक नए वातावरण में काम कर पाओ।
<laughs>
अब ऐ वतन मेरे वतन उस वक्त की बात है 1942, जहाँ रेडियो नहीं था, आज़ादी नहीं थी, लोगों की मानसिक स्थिति आज के लोगों से बहुत अलग थी, तो उसको निभाने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रेप लगी तो थी। वहाँ समझना, सबसे ज़्यादा अहम चीज़ ये समझना था कि साढ़े आठ बजे जब मैं ये रेडियो ब्रॉडकास्ट कर रही हूँ, अगर कोई अंग्रेज़ यहाँ आ गया या कोई भी बंदा आ गया और ये रेडियो देख लिया मेरे घर में, मुझे फांसी लग जाएगी। अब उस मुद्दे को समझकर ही सारी एक्टिंग करनी थी और वो बात समझना आसान नहीं था। तो कन्नन सर ने बहुत ज़्यादा, मतलब वो इतने शांत व्यक्ति हैं, लेकिन उनके नीचे रहकर उन्होंने इतना सब सबको सिखाया, सब जो माहौल उन्होंने सेट पर कर रखा था, बस इतनी ग्रेटफुल हूँ मैं इस अपॉर्चुनिटी का कि मैं इस किरदार को निभा पाई।
और इसके साथ कोई और मतलब कौन सी फ़िल्म?
मर्डर मुबारक की शूट कर रही थी साथ साथ जी, प्रमोशन भी साथ साथ, शूटिंग भी साथ साथ।
दोनों साथ। और कंप्लीटली और दोनों पोल्स अपार्ट हैं जबकि।
मतलब अगर सारा कोने में हो तो उषा यहाँ है, बैम्बी यहाँ है।
डेफिनेटली। और सारा मतलब नॉट लिटरली, लेकिन कभी do and die वाली सिचुएशन रही है लाइफ में पर्सनली या फिर फिल्मोग्राफी के हिसाब से?
देखिए, वही तो मैं कह रही हूँ that I think that there is no way we can compare it to the freedom struggle, क्योंकि वहाँ स्टेक्स बहुत अलग हैं।
हाँ।
तो उस प्रकार का करो या मरो नहीं हुआ है हमारी ज़िंदगी में because of the freedom fighters like Usha Mehta and others that give up their lives for us.
तो नहीं है।
लेकिन एक्टर बतौर मुझे लगता है कि शायद अतरंगी रे से पहले और अभी ये दोनों पल मेरे लिए बहुत ज़रूरी और अहम रहे हैं, क्योंकि अब मैं पाँच सालों से एक्टर रह चुकी हूँ। तो अब अगर मैंने अपने लिए अपना बार रेज नहीं किया तो ये डू और डाई वाली सीन हो गई। I have to, मेरे, मेरे दर्शकों ने मुझे हमेशा हद से ज़्यादा प्यार दिया है और अब मुझे ऐसा लगने लगा है कि मैं बस उनके लिए और मेहनत करती रहूँ और काम करती रहूँ, अपने आप को साबित कर सकूँ कि ऐसे किरदार भी मैं निभा सकती हूँ, मेरे अंदर भी ये गहराई है। ये बहुत ज़रूरी हो गया है।
क्या बात है। तो कोई ऐसा ड्रीम रोल, मतलब हिंदी से पुरानी फिल्मों से या साउथ से कोई ऐसा मतलब रोल इसने आपको काफ़ी सरप्राइज किया है, फैसिनेट किया है कि वो कभी अगर मौका मिले तो प्ले करें,
ऑनेस्टली ये ट्रेलर ने मुझे काफ़ी सरप्राइज़ किया है, मेरे अपने ट्रेलर ने मुझे काफ़ी सरप्राइज़ किया है, क्योंकि मुझे लगता है कि अक्सर जब आप फ्रीडम स्ट्रगल की प्रेरणादायक कहानियाँ देखेंगे, आपको कहीं ना कहीं पुरुषों की कहानी होती है, ये एक महिला की कहानी है, एक ऐसी महिला जिसकी बहादुरी उसके कंधों की ताकत में नहीं थी, लेकिन उसके दिमाग में और उसके त्याग करने की स्पिरिट में थी।
स्पिरिट में।
और वो कहानी आप तक दर्शाने के लिए जो जो मैंने किया है उसको लेकर मुझे गर्व महसूस होता है।
डेफिनेटली। और मतलब एक अ, मतलब चीज़ हम लोगों ने भी मतलब फील की है कि मतलब जैसे और भी प्रोडक्शन हाउसेज बनाते हैं पैट्रियोटिक फिल्में और धर्मा भी बनाता है, शेरशाह या अभी मतलब योद्धा उनकी आने वाली है, तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा ऑब्जर्वेशन देखने को मिलता है कि धर्मा की पैट्रियोटिक फिल्मों में जिंगोइज्म नहीं होता है, वो मतलब दुश्मन देश को वो डिमीन नहीं कर रहे होते हैं या मतलब दुश्मन को नीचा नहीं दिखा रहे होते हैं। सारा के लिए पर्सनली पैट्रियोटिक फिल्मों में कितना ऑर्गेनिक है कि मतलब जब जिंगोइज्म आ जाता है और अगर आ रहा है तो कितना उसे अवॉइड करना चाहिए?
देखिए, मुझे पता है इस फ़िल्म में बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इस फ़िल्म में हम अंग्रेज़ हैं।
इसमें तो अंग्रेज़ या
तो क्या है कि जिंगोइज्म कहीं ना कहीं क्या होता है that you are celebrating some fundamental nature.
या
यहाँ एक एस्पिरेशन है, एक होप है, एक आशा है कि अगर हो तो उम्मीद है कि स्वतंत्र भारत में हम लोग मिल जाएँ। तो उस दृष्टिकोण की लड़की को अगर आप दर्शाओगे सच्चाई से और ईमानदारी से, कभी जिंगोइज्म की शंका होगी ही नहीं।
पॉलिटिकल साइंस की आपने पढ़ाई भी की है, कभी आगे चलकर या मतलब इस फ़िल्म को आपने जिया है तो आगे चलकर कभी आना चाहेंगे पॉलिटिक्स में?
जी जी।
और
ये ये, ये यहाँ पे इस बारे में बात करना उचित नहीं है, लेकिन जी ज़रूर, सपने तो हैं बहुत।
कौन सा पोर्टफोलियो आपको फैसिनेट करता है? फाइनेंस मिनिस्ट्री या फिर टूरिज्म, क्या डिफेंस मिनिस्ट्री, कुछ नहीं?
नहीं, मैं नहीं बताऊंगी, मैं नहीं बताऊंगी।
एनीवे anyway, अच्छा, और इस फ़िल्म को मतलब करते वक्त गांधी जी के सपनों का भारत भी आपने मेरे ख्याल से मतलब समझा होगा और गहराई से, मतलब उससे पहले भी आप जानती रही होंगी। आ, उनके कौन से थॉट्स को आप हमेशा याद रखने वाली हैं या मतलब रख रही हैं?
मुझे लगता है बहुत चीज़ें थी उनके बारे में जो बहुत सबको ज़्यादा याद रहेंगी, लेकिन ये जो एक अहिंसा की बात होती है, जो सत्य की बात होती है, वो मुझे लगता है आज की तारीख में कहीं ना कहीं लोग भूलते जा रहे हैं। और फ़िल्म में मेरी एक ए, एक हिस्सा भी है फ़िल्म में जहाँ आपको सच्चाई और सत्य का अंतर समझाया जाएगा, और सत्य वो सच्चाई है जो कभी नहीं झुकती, किसी भी चीज़ के आगे भी नहीं। मुझे लगता है मैं सच्ची हूँ, शायद आप भी सच्चे हो, शायद हम सब सच्चे हैं, लेकिन सत्य वो अलग होता है, वो बहुत ही बिना, it's very pure and it's the aim, it's the goal. और अगर आपके दिमाग में गोल होना, जैसे हमेशा बोलते हैं if you aim for the moon you will reach in the stars, अगर सत्य आपका गोल हो तो आप उसके आसपास कहीं पहुंच जाएंगे और वो भी काफ़ी होता है।
इतनी कम उम्र में इतनी अच्छी मैच्योरिटी किन चीज़ों से आ रही है? बिसाइड्स या फ्रीडम फाइटिंग की सबसे पहली स्टोरी जब आप थी बचपन, मतलब अभी भी हैं बचपन में, तो किन से सुनाई थी?
परवरिश। मम्मी से। शायद वो भगत सिंह के सेट पर गई थी और वापस आई और मैंने बोला मम्मी क्यों आप ऐसे लग रहे हो, तो उन्होंने कहा कि मैं भगत सिंह की माँ हूँ, और फिर मैं समझने लगी कि उसका क्या मतलब था।
आज आप इमोशनल कर रही है। कुछ रैपिड फायर क्वेश्चंस भी हैं। आपकी सबसे ग्रेटेस्ट स्किल क्या मानती हैं आप?
Greatest skill, curiosity.
जिज्ञासा, ज्ञान पिपासा।
रक्त पिपासा तो नहीं ना?
<laughs> मर्डर मुबारक का प्रमोशन नहीं हो रहा, वहाँ पे हो तो ये पूछ लेना।
रक्त पिपासा डेफिनेटली।
हाँ, हो भी सकता है।
तो कायनात की कौन सी चीज के बारे में सबसे बड़ी क्यूरियोसिटी है आपकी,
जीवन का महत्व,
या हम क्यों हैं यहाँ? शायद
हम क्या हैं?
the next big steps Sara need to take.
Keep taking the steps you are taking.
पहले किन चीज़ों पर गुस्सा आता था, अब नहीं आता है,
ट्रैफिक आदत हो गई है,
एक्सेप्ट कर लिया है उसको।
ट्रैफिक एंड ट्रोल्स आदत एक्सेप्ट कर लिया।
अगर मतलब ट्रोल्स को टेक्निकली कैसे किया हैंडल, वो अगर दिखता भी है तब कोई फर्क नहीं पड़ता है या उसको डिलीट करती है?
देखो, सुनो, समझो, अगर उनसे कुछ भी सकारात्मक सीख मिलती है अपनाओ, वरना निकाल दो।
और भूल भुलैया थ्री को हम लोग कंफर्म कर सकते हैं,
मैं नहीं कर रही हूँ,
हाँ या ना?
नहीं मैं नहीं कर रही हूँ।
If Sara could go back in time and tell a younger version of Sara, क्या होगी चीज़?
जो भी होगा अच्छे से अच्छे के लिए होगा। अपने आप पर जो आत्मविश्वास है उसे कभी मत खो, अच्छा करते रहो, आगे बढ़ते रहो।
शुक्रिया, वक्त की कमी है, बाकी बातें मर्डर मुबारक पे।
Thank you,
Thank you so much, और देखते रहिए, पढ़ते रहिए, सुनते रहिए Dainik Bhaskar.
thank you sir.
Thank you, lovely.
Rakt Pipasa was my favourite.
<laughs> Take away.
Bye sir.
Thank you, thank you.